खबर आज़मगढ़ जिले से है, जहां पर अतरौलिया थाना अंतर्गत लोहरा गांव में राष्ट्रीय राजमार्ग के बगल में रात लगभग 11 बजे एक मंडई में अज्ञात कारणों से आग लग गई, जिससे आग पूरी तरह बेकाबू हो गई। स्थानीय लोगों ने इसकी सूचना पुलिस को दी और स्वयं आग बुझाने लगे। आग लगने के कारण मंडई में रखा ट्रैक्टर, इंजन, लिफ्ट की मशीन समेत भारी नुकसान हुआ है, जो पूरी तरह से जल गए हैं। पीड़ित नागेश सिंह पुत्र हौसला प्रसाद ने बताया कि आग लगने के कारण भारी नुकसान हुआ है। वहीं मंडई के बगल में ही स्थित दो गुमटियों में जो यमुना प्रसाद और फौजदार की थी, उसको भी आग ने अपनी चपेट में ले लिया, जिसके कारण दुकानदार को भी काफ़ी नुकसान हुआ है। अज्ञात कारणों से लगी आग पर ग्रामीणों के सहयोग से काबू पाया गया। वहीं आग लगने की सूचना पर स्थानीय पुलिस ने पहुंचकर जांच शुरू किया। हालांकि आग लगने की जानकारी अभी तक पता नहीं चल पाई है।
कुछ नहीं पता चला, लेकिन जब आग लगी हमने अपने जो यहाँ के अगल बगल के हैं सबको बुलाया और मिल के आग बुताने की कोशिश की।
हम्म। क्या बजे घटना है ये?
ये 11 बजे की घटना है।
क्या क्या जला है मौके पर आप देखे होंगे?
टायर ट्रैक्टर जला है, इधर गिमटी जली है और इंजन था वो जला है और दुकान में सामान भरे पड़े थे वो भी सारे जल गए।
हम्म।
ट्रैक्टर जला है, मशीन जली है,
बारे में बताइए। और क्या जला है?
इंजन भी जला है,
लगभग कितने का नुकसान हुआ होगा आपका?
लगभग 5 लाख का।
लगभग 5 लाख का। और आग कैसे काबू पाया गया?
स्थानीय लोग बताए हैं यहाँ से आदमी,
आपको जानकारी कैसे हुई?
हमको लोग फ़ोन से बताए तब आए हम।
सर अब ये पता नहीं चली कैसे आग लग गई। हम तो आए, ये 11 बजे की घटना है।
कितने बजे घटना है ये? क्या था आपका यहाँ?
सब मेरी गिमटी थी और उसमें सब मटेरियल था।
हम्म। किस चीज़ की दुकान थी?
ये सुरती की थी और उसके बाद पान पुकार की दुकान थी।
लगभग कितने का नुकसान हुआ होगा आपका?
कम से कम 70-70 हज़ार का नुकसान हुआ।
70,000। क्या क्या जला है?
उसमें सब मशीन जल गई, कंप्यूटर कांटा जल गया, उसमें जितना मटेरियल था वो जल गया और मेरी गिमटी जल गई सब।